रूल्स फोर दा रूल्स ओफ दा सेल रिप्रेजेंटेशन पहले मैं कुछ पॉइंट लिख देता हूं सबसे पहली बार जो लेफ्ट कमपार्टमेंट था उसको मैंने ए बोला इसका मतरब लेफ्ट में कौन आएगा ए नौड आएगा बीच में ब्रेज आए गए दो डंडे है किसको रेप्रेजेंट करने हो वाही सॉल्ट ब्रिजह को रेप्रेजेंट कर रहे है ठीग नहीं याँ पे तरे पास बेज आ जाए गा और मेने ने मतलब यह बीच możliकि द्यान रेखनी है पहली बात दूसरी बात क्या थी कि मान के चल मैंने जिससे सिंपल में कोई reaction लिगू में कहूँ 2Al3 positive है और 3 electron खाता है giving it 2Al solid ठीक है तो ध्यान दखना कोई भी जो coefficient है न कोफीशियंट cell reaction में never represent कोई भी coefficient रेप्रेजेंट नहीं होगा तीसरी और important बात पानी कभी भी रेप्रेजेंट नहीं होगा चौती और important बात अगर तेरे पास कोई gases आइन है गैस का कोई भी आइन है जैसे मैं H2 के बात करूँ इसके case में PT जैसे inert electrode का यूज करना पड़ेगा और PT जो रहेगा वो decide करेगा किसके बारे में process के बारे में कौन सी process के बारे में भाईया ऑक्सीडेशन हो रही है या reduction हो रही है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब ये हुआ कि अगर PT यहां आया तो क्या है इनोड है और अगर PT यहां आया तो क्या है कैथोर पहले चार पॉइंट सांज मायरे सिंपल मैंने क्या बोला ABC की ट्रिक द्यान दखनी है दूसरी चीज मैंने क्या बोली कोई भी कोई भी कोईशियंट कभी भी सेल रेप्रेजेंटेशन में रेप्रेजेंट नहीं किया जाता तीसरी बा ठीक है दूसरी बात क्या है अगर मैं कहूं देख भई हमिसे ध्यान रखियो जो भी तेरे पास मैटल आयन रहेगा न वो किसके पास रहेगा वो नियर टू नियर टू सॉल्ट ब्रेज रहेगा और चटी और इंपोर्टेंट बात देख तुमने देखा हुआ अभी मैंने क्या यूज किया जैसे मैंने जिंक सॉलिड और जेडेड टू पॉजिटिव एक्वस यूज कर रहा हूँ ठीक है न और मान के चल मैंने इसी रेक्शन को ऐसे ल इसी बात को हुआ चली मैंसे लिए तो यह क्या हूँ यह की मैटल के दो अलग लग लग अलेक्ट्रोलाइट है यहां भी आइरेन यहां भी आइरेन बस दोनों डिफरेंट ऑक्षिडेशन स्टेट में है इसका मतलब क्या हो गया यह जो है यह किसको रिप्रेंट करता है कि यह जो आइन है वो सरिफ डिफरेंट ऑक्षिडेशन स्टेट में है लेकिन हैं किसके सेम मैटल के हैं बोलो बात समझ में आई आई यह नहीं आई यह सिंपल मैंने सेल रेप्रेजेंटेशन सिखाया आपको यह छे रूल दिमाग में रखने हैं सारे सवाल लग जाएंग